किस प्रकार का आइडिया चैनित होता है इंस्पायर आवर्ड्स मानक में बच्चों इंस्पायर आवर्ड्स मानक में आइडिया चैनित किस प्रकार का होगा आइडिया मोलिक होना चाहिए अर्थात मोलिक विचार नव प्रवर्तन ही आगे बढ़ेगा मुलिक विचार से क्या भी प्राय है मुलिक विचार मतलब आपका स्वैम का आईडिया या विचार अब वो क्या है कि कोई मशीन या गेजट जो नया हो और जिसकी कम्या आपने कहीं महसूस की हो आपने वो घर में महसूस की हो घर के बाहर महसूस की हो स्कूल में महसूस की हो ग्राउन में महसूस की हो कहीं भी किसी मशीन या गेजट जो बिलकुल नहीं है और जिसकी कम्याप महसूस कर रहे हो आपको लग रहा है ऐसा हो जाता तो और सुवीदा जनक हो जाता और बढ़िया हो जाता वो आपका आइडिया होगा मुलिक और बच्चों ऐसा भी हो सकता है कोई कोई उपलग्द मशीन या गेजेट हो जिसको आप बहतर बनाने का एक आइडिया आपके दिमाग में आ रहा हो कि इसमें ऐसा ओर कर देते तो यह ओर अच्छा हो जाता या उसको multipurpose बनाने का बहुत देशी बनाने का कोई आइडिया आपके पास आ जाए कि यह मशीन या गेजेट यह काम तो करी रहा है इसके साथ यह काम भी और कर दे तो और अच्छा रहेगा और कम खर्च में वो सब संभा हो पर्यावन के चिंता करते हैं रहे हो आर्थिक लाप के साथ वह सब संभा हो तो यह भी आइडिया आगे बढ़ सकता है किसी भी तक्नीक में सुधानी का आइडिया दे दें चोटी सी तक्नीक भी मतलब सुधार का एट छोटा सा आइडिया भी अगर उस technology को useful बना सके, उपयोगी बना सके, मानों के लिए उपयोगी बना सके, तो वो idea भी काम का हो सकता है तो बचों हमने देखा कि idea मोलिक होना चाहिए, मतलब आपका विचार मोलिक होना चाहिए और बचों ध्यान रहे, जो सामाने जारी विचार या प्रोजेक्ट हैं, जो बुक्स में पहले से उपलब्द हैं इसलिए ideas को inspire awards मानक में selection नहीं मिलेगा, inspire awards मानक में selection मिलेगा केवल उन ideas को जो मोलिक होंगे, वे विचार जो मोलिक होंगे अब मोलिक विचारों पर मैंने अभी बात की आपके साथ, कि machine ya gazettes जो आप नया बना देते हों, और जिसकी कमी को आप महसूस करते हों जो पर्याबरन के अनुकूल हो, मानव हित में हो, कम खर्च में बन रहा हो, और जो पहले से मुझूद टेकनोलोजी है, उससे क्या हो, उसमें सुधार हो रहा हो, उससे बढ़िया हो, तो बच्चों वो idea आपका select हो सकता है तो आईए मद्यप्रदेश से inspire awards मानक में राश्टी स्थर परचैनित हम कुछ बच्चों से मिलते हैं, मैंने उनसे बात की है, उनके ideas पर हम चर्चा करते हैं, आईए हमारे साथ हैं प्रदीप, जिन्होंने प्याज की पोद लगाने की machine मनाईए मद्यप्रदेश के प्रदीप, गवालियर से है, प्रदीप, यह idea कहां से आया प्रदीप, यह idea कहां से आया, तो कैसे किया यह, कैसे हुआ इसे किया आपने पताएंगे, हाँ चला के बता दीजहू आपने तो भूह आसान कर देजानिगे पॉदे इसे रहे हैं, फाइपर मेट आजिए यह जाने के लिया, जैसे यह प्रदेगड़े के है, यह यह आपने तो बहुत आसान कर दिया इस काम को थैंक यू